जिला सोलन के अंतरगत कुनिहार में एक गाड़ी गहरी खाई में गिर गई, हाथसे में एक व्यक्ती की मौत हो गई और एक व्यक्ती गंफी रूप से घायल हो गया हाथसे की सूचना पुलिस को दे गई, पुलिस ने मौके पर पहुँच कर शव को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए अर्की भेज दिया, वहीं घायल व्यक्ती को शिमला रैफर कर दिया गया है, पुलिस आगामी कारवाई में जुट गई है शनिवार सुभा करीब तीन बजे के आसपास नालागड से केंटर गाड़ी रोजमरा की तरह दूद पनीर की सप्लाई लेकर शिमला रामपूर की ओर जा रही थी, जैसे ही गाड़ी कुनिहार से करीब पांच किलोमीटर दूर, शाड़ा घाट के करीब पहुँची तो अच अचानक अन्यंत्रित होकर गहरी खाई में गिर गई, मामला सुभा तीन बजे का होने की वजह से किसी को इसकी भनक तक नहीं लगी, सुभा करीब साथ बजे के आसपास जब स्थानिय ग्रामीर अखबार की सप्लाई लेने सडक में आया, तो अचानक उनकी नजर सडक से नी सडक तक लाना आसान नहीं था, पुलिस्वा स्थानिय ग्रामीरों ने कड़ी मशकत से घायल वाशव को सडक तक पहुँ जाया, मृता की पहचान मंडी बल के 34 वर्षिया सोमदत के रूप में हुई है, वहीं घायल निचली खलेर रामशहर नालागड का रहने वाला है, घा एक घायल हुआ है, परन्तु ठाना पर सुजना सुभा मिली, लोगों ने जब सुभा उस टैंकर को वहां गिरा देखा, जिस पर पुलिस मौका पर गई, और मौका पर दो लोग जो इंजर्ड थे, वो पाए गए, उनको वहां से अस्ताल पहुँआ है, जिसका नाम सोमदत बतलाए गया है, जो सिटी चैनल के लिए कुनिहार से शेहनाज भाट्या के साथ दैराम कश्यब की रिपोर्ट